नमस्कार, सिंप्लिसिटी चैनल में आप सबका स्वागत है। आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब स्वस्थ होंगे, सुखी होंगे। ईश्वर से मेरी यही प्रार्थना है कि आप सब स्वस्थ और सुखी रहें। आज का हमारा विषय है benefit of lighting salt deepak, यानी कि समुद्री नमक दीपक जलाने से हमें क्या फ़ायदा होता है। आज का हमारा विषय यही है। समुद्री नमक दीपक जलाने से हमको कई लाभ होते हैं। घर में महालक्ष्मी प्रसन्न होती है, ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है, धन की प्राप्ति होती है। अगर हमारी कोई इच्छा हो, उसको पूर्ण करनी हो, तो इस दीपक को जलाने से वो इच्छा भी पूर्ण होती है। इस वीडियो के अंत में ये दीपक किस तरह से जलाया जाता है वो मैं आपको बताऊंगी, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप करे बिना टिल एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो शुरू करते हैं हम आज का अपना विषय। प्राचीन समय से ही नमक हमारे भारतीय किचन का एक अभिन्न हिस्सा रहा है। नमक ना सिर्फ खाने के स्वाद को बढ़ाता है, बल्कि इसमें खुशहाल जीवन का राज भी छुपा हुआ है। हमारे घर के बड़े बुजुर्गों का मानना है कि घर में नमक से ही बरकत आती है। तभी तो शादी के बाद बेटी की विदाई पर साबुत नमक की थैली देने की परंपरा सालों से निभाई जा रही है। इसके अलावा नए साल पर भी सबसे पहले नमक खरीदा जाता है, ऐसी परंपरा है, ताकि घर में वर्ष भर लक्ष्मी का वास रहे और दरिद्रता दूर रहे, पूरे घर घर पूरे वर्ष घर में बरकत रहे। चलिए आज हमको बताएंगे कि समुद्री नमक दीपक को जलाने से हमें क्या-क्या फ़ायदा होता है। इस दीपक से आपकी बिगड़ी हुई किस्मत भी संवर सकती है। <clears throat> अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में हमेशा धन की बरकत बनी रहे तो उसके लिए आपको ये दीपक अवश्य जलाना चाहिए। ऐसा करने से घर में धन का आगमन होने लगेगा, साथ ही पैसों में बरकत भी बनी रहेगी। आर्थिक तंगी दूर करने के लिए इस दीपक को हमें शुक्रवार के दिन जलाना चाहिए, जो कि देवी महालक्ष्मी का दिन होता है। इस दीपक को हमें ब्रह्म मुहूर्त में जलाना चाहिए, जो कि सुबह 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 चार से छः के बीच में होता है। अगर आप किसी कारणवश सुबह नहीं जला सकते तो आप शाम को भी जला सकते हैं। शाम को गोधूली वेला में साढ़े पाँच से साढ़े छः के बीच में इस दीपक को प्रज्वलित करना चाहिए। अब हम जानते हैं कि नमक से हमें क्या-क्या फ़ायदा होता है। समुद्री नमक ऐसे तो सबको पता है कि समुद्र से पाया जाता है। देवी लक्ष्मी का जन्म कहाँ से हुआ था? वो भी समुद्र से ही हुआ था। इसीलिए कहते हैं कि नमक में लक्ष्मी का वास होता है। समुद्र मंथन के दौरान चौदह रत्न निकले थे। इन्हीं रत्नों में से एक रत्न देवी लक्ष्मी, इनकी उत्पत्ति हुई थी। लक्ष्मी अर्थात श्री और समृद्धि की उत्पत्ति। माना जाता है कि जिस भी घर में स्त्री का सम्मान होता है वहाँ समृद्धि कायम रहती है। उसी तरह से समुद्री नमक जो स्वयं देवी लक्ष्मी के घर से प्रकट हुई है, हमें उसका भी सम्मान करना चाहिए। नमक को घर में कभी भी खाली नहीं होने देना चाहिए। नमक को कभी नीचे नहीं गिराना चाहिए।
समुद्री नमक के दीपक को जलाने से घर में ऐश्वर्य और धन की कमी कभी नहीं होती। आर्थिक परेशानियों से हमें छुटकारा मिलता है। आपके घर में आर्थिक परेशानियाँ अगर है तो वो भी नष्ट हो जाती है। धन की कमी है तो वो भी नष्ट हो जाती है। समुद्री नमक के दीपक को अवश्य प्रज्वलित करना चाहिए। इससे घर में नकारात्मक शक्ति का नाश और सकारात्मक शक्ति का आगमन होता है। घर में दरिद्रता नहीं रहती। दरिद्रता दूर करने के लिए ही हमें इस दीपक को प्रज्वलित करना चाहिए। नमक से नेगेटिव एनर्जी नष्ट हो जाती है, यानी कि नमक में नेगेटिव एनर्जी खींचने की शक्ति अधिक होती है और ये पॉजिटिव एनर्जी स्प्रेड करता है। समुद्री नमक से हमें और क्या-क्या फ़ायदे होते हैं ये भी हम जानते हैं। जैसे कि इस नमक को नज़र दोष के लिए, छोटे-छोटे बच्चों की नज़र उतारने के लिए या बड़ों की नज़र उतारने के लिए इस नमक का इस्तेमाल किया जाता है। घर में नमक से पोता करने से दरिद्रता दूर होती है। नेगेटिव एनर्जी दूर करने के लिए घर के कोने-कोने में भी कांच के बाउल में थोड़ा सा समुद्री नमक रखने से नेगेटिविटी दूर होती है। इस तरह से समुद्री नमक के बहुत से फ़ायदे होते हैं। घर में अगर हम इस समुद्री नमक दीपक को जलाएंगे तो हमें हज़ारों गुना फ़ायदा होगा, दरिद्रता का नाश होगा, देवी लक्ष्मी प्रसन्न होगी और आर्थिक कठिनाइयाँ भी नष्ट हो जाएंगी। कोई भी नेगेटिव एनर्जी घर में स्प्रेड नहीं होगी, सिर्फ पॉजिटिव एनर्जी का घर में वास रहेगा, साक्षात महालक्ष्मी का घर में वास रहेगा। तो अगर आपको आपको अपनी इच्छाओं को पूर्ण करना है या अगर आपको कोई आर्थिक परेशानियां हैं तो आप इस सॉल्ट दीपक को यानी कि समुद्री नमक दीपक को अपने घर में ज़रूर जलाइए, अपनी इच्छाओं को पूर्ण कीजिए और आर्थिक परेशानियों से छुटकारा पाइए। बहुत सारे लोगों को लोगों को इसका फ़ायदा हुआ है, आप भी करके देखिए, आपको भी इसका फ़ायदा ज़रूर होगा। आप इस दीपक को अपने घर में ज़रूर प्रज्वलित कीजिए, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा।
दरिद्रता दूर करने के लिए हमें सप्ताह में एक बार या रोज़ इस दीपक को जला सकते हैं। अगर आप रोज़ जलाना चाहते हैं तो रोज़ भी इस दीपक को जला सकते हैं। आपकी अगर कोई इच्छा है तो 48 डेज़ तक इस दीपक को प्रज्वलित कीजिए, आपकी इच्छा ज़रूर पूरी होगी। अगर नहीं तो आप हफ्ते में एक बार भी इस दीपक को जला सकते हैं। इस दीपक को जलाने के लिए शुक्रवार का दिन शुभ माना जाता है, इसलिए हमें शुक्रवार को ये समुद्र नमक दीपक जलाना चाहिए। अगर हमारी कोई इच्छा है जो पूर्ण नहीं हो रही है तो हम इस दीपक को अगर जलाएंगे तो वो इच्छा पूर्ण हो जाएगी। आप पाँच शुक्रवार या ग्यारह शुक्रवार जैसी आपकी इच्छा, अपनी इच्छा शक्ति के अनुसार इस दीपक को जला सकते हैं। आइए अब हम देखते हैं कि इस दीपक को हमें किस तरह से जलाना चाहिए।
आपको इस तरह से एक तांबे का या पीतल का प्लेट ले लेना है। उसमें इस तरह से हल्दी से सब चारों ओर तिलक लगाना है, इस तरह से। अब आपको छोटे छोटे दो मिट्टी के दीपक ले लेने हैं, उस पर भी इस तरह से हल्दी का लेप लगाना है। और फिर बड़ा दीपक लेना है, इस तरह से बड़ा दीपक लेना है। कोई भी मिट्टी का बड़ा दीपक ले सकते हैं, उस पर भी इस तरह से हल्दी का लेप लगाइए। चारों ओर अच्छी तरह से हल्दी लगा दीजिए। मैंने जस्ट ऐसे ही लगाया है, आप अच्छी तरह से सब जगह हल्दी लगा के इस छोटे दीपक में भी अच्छी तरह से हल्दी लगा दीजिए। <clears throat> उसके बाद आपको कुमकुम से तिलक करना है। अच्छी तरह से चारों ओर कुमकुम से तिलक करना है इस पीतल के प्लेट पर। उसके बाद इन दीपक पर भी आपको अच्छी तरह से तिलक लगाना है। इस तरह से तिलक लगाइए दोनों दीपक पर और फिर इस बड़े दीपक पर भी अच्छी तरह से तिलक लगा दीजिए। इसमें मैंने आठ तिलक लगाया है। अष्टलक्ष्मी के आठ स्वरूप होते हैं, इसके लिए आठ तिलक लगाया है। आप अपनी इच्छा अनुसार कितनी भी तिलक लगा सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आठ तिलक ही लगाना है। उसके बाद आपको नमक ले लेना है, साबुत नमक, समुद्री नमक। उस नमक को अच्छी तरह से इस मिट्टी के बाउल में भर देना है। ये जो मिट्टी का दीपक है उस पर अच्छी तरह से भर देना है। कोई भी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आपको दीपक ही लेना है, आप मिट्टी का कोई भी बाउल ले सकते हैं। अगर बाउल नहीं है तो आप इस तांबे के प्लेट पर भी रख के कर सकते हैं। खाली प्लेट पर आप नमक रख दीजिए और उसके ऊपर दीपक जलाइए, वैसा भी कर सकते हैं। अब इसके ऊपर इस तरह से इस दीपक को, दोनों दीपक को रख दीजिए और फिर दो बाती लेनी है, एक नहीं दो बाती लेनी है। उसमें इस तरह से तेल डालना है। घी भी डाल सकते हैं, घी बहुत उत्तम होता है, अगर घी है तो घी डालिए। अभी मैंने तेल डाला है, वैसे तो घी डाले तो बहुत अच्छा होता है, लेकिन अगर आपको तेल डालना है तो तेल भी डाल सकते हैं, वो भी तिल का तेल। तिल का तेल बहुत ही शुभ माना जाता है। अब इस तरह से इस दीपक को जलाना है। इस तरह से इस समुद्री नमक दीपक को हमें तैयार करना है इस तरह से। अगर आपके पास फूल है
तो आप उन फूलों को भी इस तरह से दीपक के चारों ओर रखकर इस तरह से सजा सकते हैं। अगर फूल नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, कोई बात नहीं।
लेकिन अगर फूल हो तो इस तरह से सजा कर रखेंगे तो ज़्यादा शुभ होता है। उसके बाद आप दीपक जब भी प्रज्वलित कर रहे हैं तब आपको एक श्लोक बोलना है। दीपक प्रज्वलित करते वक्त आपको एक श्लोक बोलना है। कौन सा श्लोक है वो? शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाशे दीपम ज्योति नमोस्तुते। इस तरह से आपको दीपक प्रज्वलित करते वक्त ये श्लोक बोलना है। दीपक प्रज्वलित करते वक्त आप आपकी कोई भी इच्छा हो वो बोलिए, उस दीपक के सामने कहिए और फिर आपकी वो इच्छा ज़रूर पूरी होगी। उस दीपक को आप धूप दीप दिखाइए, नैवेद्य समर्पण कीजिए। अगर आप इस दीपक को अपने घर के मंदिर में रख रहे हैं तब आपको धूप दीप आरती करके नैवेद्य समर्पण करना है। और अगर आप इसको मंदिर में नहीं रख रहे, अगर आप हॉल में रखना चाहते हैं तो आप हॉल में भी रख सकते हैं। ईशान कोण में आपको इसको रखना है। हॉल का जो भी ईशान कोण है वहाँ पे इस दीपक को रखना है। इस दीपक को आप उत्तर मुख, उत्तर की तरफ मुख करके या फिर पूरब की तरफ मुख करके भी रख सकते हैं। इसको आप अपने, अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं तो आप अपने ऑफिस में भी रख सकते हैं, अपनी दुकान में भी रख सकते हैं। इससे सारी नेगेटिव एनर्जी दूर हो जाती है और सिर्फ पॉजिटिव एनर्जी उस जगह पे रहती है। इसलिए इस दीपक को इस तरह से प्रज्वलित कीजिए, इस दीपक को अपने घर में जलाइए और फिर आप अपने घर की सारी मुश्किलों को दूर कीजिए और अपने घर को खुशहाल बनाइए। तो दोस्तों, और और हाँ, एक और बात है, जब आप हफ्ते में एक बार इस दीपक को जलाएंगे, इस दीपक को इस तरह से जलाते हैं, तब इस दीपक को दूसरे दिन जो उसका जो नमक है, अंदर जो हमने नमक रखा है, उस नमक को पानी में बहा देना है। आप अपने वॉश बेसिन में, सिंक में, किसी में भी डाल सकते हैं, लेकिन नीचे कहीं नहीं गिराना है, उसको पानी में डाल देना है। फिर दूसरी बार आप जब दीपक जलाएंगे तब नया सॉल्ट लेना है और फिर उसको भरना है उसमें। इस तरह से आपको करना है। तो दोस्तों, I hope आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए। अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि उनको भी इस दीपक का लाभ मिल सके। और अगर आपने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले नए एक इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।